तो भोले भंडारी, आज दिनांक सत्ताईस दिसंबर 2020। दोस्तों, हमारे आज का विषय है, आज का ईश्वरीय संदेश, आज का विजन, आज का स्वप्न। वह क्या है? रात के कोई बारह बज के दस मिनट पर मेरी एक आँख खुली, सपने के बाद आँख खुली, हड़बड़ा कर मैं जाग गया। सपने में मैं क्या देखता हूँ कि लॉकडाउन लग रहा है, पुलिस लोगों को हटा रही है। मैं हड़बड़ा कर खड़ा हो गया कि मैंने भाई ये क्या हुआ? यानी कि ये समझो कि अब एक इमरजेंसी लग रही है, अनडिक्लेयर्ड इमरजेंसी या डिक्लेयर्ड इमरजेंसी। दोस्तों, हम जो आपको बताते रहते हैं कि अब भारत एक भयानक दौर में प्रवेश करता जा रहा है। हमारे अनुसार तो जिसका अंदेशा था वही अब हो रहा है। उसके बाद मैं लगभग साढ़े चार बजे, नहीं, लगभग चार बजे खड़ा हो गया। अभी साढ़े चार बजे, साढ़े चार बजे अपने ऑफिस में आ गया। मैं आजकल वीडियो थोड़ा लेट बनाता हूँ, सर्दी ज़्यादा है और नीचे ही अपने शयन कक्ष में ही प्रार्थना कर लेता हूँ। उसके बाद में धीरे धीरे सुबह वीडियो बनाता हूँ। बारह बजकर दस मिनट पर ये स्वप्न आने के बाद में मैं चार बजे लगभग खड़ा हुआ, चार पौने चार पर, पौने चार बजे तो देखता हूँ कि एक ही हमारे मित्र गिरधारी लाल जी का सुप्रभातम का संदेश आया हुआ था, उसका मैंने जवाब दिया। मैंने कि मंगल चार बज गए, अब तुम प्रार्थना कर लो। आजकल वैसे भी मैं उस बीमार बच्चे के लिए विशेष प्रार्थना करता रहता हूँ। तो पहले मैंने कही भाई प्रार्थना कर लो। परमात्मा का आदेश हुआ कि मंगल ये प्रार्थना रहने दो, अभी अर्ली मॉर्निंग में तुम अपना एक छोटा सा वीडियो, ये संदेश जो आपको दिया जा रहा है दे दो, प्रार्थना बाद में दोबारा यहाँ आकर कर लेना। मैंने कहा सर ठीक है, जैसे आपकी इच्छा।
अब सवाल ये कि क्या होगा? यदि ऐसा होता है तो। देखो, ये हमारे विजन है, ड्रीम है, ये हमारा अंदाज़ा भी है, करने वाला तो परमात्मा है। वह क्या किस रूप में कर रहा है, कब करेगा, कैसे करेगा, हम समझते हैं कि जैसा उसका आदेश है हम आपको बता देते हैं। अब क्या होगा? हो हल्ला होगा, घमासान होगा। हो सकता है हम लोग एक कोई भयानक तकलीफ़ में आ जाएं, सारे लोग। तकलीफ़ तो सामने दिख ही रही है कि जहाँ ऐसा ऐसा होगा, जो ऐसा ऐसा करेंगे वहाँ ऐसा ऐसा भी होगा, कर्म फल। और वे कर्म फल को एक दिन के नहीं होते, वे सालों के, हज़ारों साल सालों के पहले के भी, पूर्व जन्म के भी होते हैं। वे आदमी के व्यक्तिगत होते हैं, वे परिवार के भी होते हैं, कलेक्टिवली, समाज के कलेक्टिवली, जातियों के कलेक्टिवली, नेशंस के कलेक्टिवली भी होते हैं, जो हमारे कर्म हमें बाद में जिनका भुगतान हमें करना पड़ता है। इसका मतलब तो अब ये किसान प्रदर्शन को बंद कर दिया जाएगा, इसकी कोशिश तो की जाएगी, बंद कर दिया जाएगा। इसका मतलब यह है कि लोगों को अब पकड़ा जाएगा। इसका मतलब फिर यह भी है कि लोगों को पकड़कर अंदर डाल दिया जाएगा और अब बदला निकाला जाएगा। बदला कैसे? किसी ने क्या बोला, किसी ने क्या बोला, इसने ये किया, उसने ये किया, अब ऐसा कर लो। और बड़ा अंधेरा अंधेरा करके, इमरजेंसी जैसे हालात पैदा करके वह सब किया जाएगा जो उजाले में नहीं हो सकता। जैसे कि लॉकडाउन में कृषि कानून बनाए और प्राइवेटाइजेशन जैसा किया, जितना लूटना है लूट लो, अभी भी ऐसा किया जाएगा। हमारे हुक्मरानों का दिमाग सही नहीं है तो वे तो ऐसा करेंगे ही। दूसरे वो उनकी कुछ मजबूरियां भी हैं। वही वाली बात है जो मैं एक दो बार आपको बताता रहता हूँ। या तो भेड़िया खरगोश को खाए तो उसकी जान बचे, और खरगोश नहीं भागे, जान नहीं बचाए तो भेड़िया मर जाए भूखा। अब सवाल है क्या किया जाए। हो सकता है लोगों को पकड़ पकड़ कर बड़े भयानक उनसे बदला लिया जाए। दोबारा से सीएए को जिंदा करके कोई पुलवामा जैसे कांड भी किए जाएं।
क्योंकि और कोई रास्ता तो इन लोगों के पास बचा नहीं। इमरजेंसी लगाकर कोई घातक वैक्सीन, कोई माइक्रोचिप लगाई जाए और वे अपने सारे काम कर लिए जाएं जो अभी तक नहीं किए जा सके लूटने के अलावा। यह बड़ा भयानक चित्रण है, लेकिन है तो है, अपन क्या करें। जो जिसने किया है, हम लोगों ने, जनता ने, शासकों ने, किसी देश ने, किसी समाज ने, किसी जाति ने, उसका हिसाब किताब तो उसको देना पड़ेगा। आपके हमारे से कहने से क्या होता है कि हम तो ऐसा चाहते हैं, ऐसा हो जाए, ऐसा हो जाए। यह सब करने के लिए सेना को डिप्यूट किया जाएगा ही, उसमें कोई दोहराए नहीं। लॉकआउट तो होगा ही, ब्लैकआउट होगा, ट्रांसपोर्ट आप ट्रांसपोर्ट आउट होगा। यह सब होने पर एक भयानक सी स्थिति आ जाएगी। गलियां साए साए करने लगेंगी। देखो, हम पहले ही कह रहे हैं कि भगवान ऐसा नहीं करे, लेकिन हम ये सब इसलिए लिख रहे हैं कि एक तो ईश्वरीय आदेश है और आपको जो हमारे प्रेमी हैं, जो ये सुनते हैं, उनको शायद थोड़ा बहुत आगाह हो जाएं कि भाई ऐसा हो सकता है और ऐसा हो सकता क्या। कहते हैं ना, कुल्हाड़ी से लत्ता धोए राम करे से होए, कुल्हाड़ी से कपड़े धोगे तो भाई कपड़े तो कटेंगे। सीधा सा है, इधर करो और इधर फल लो इस दुनिया का। मान लिया कुछ फल ऐसे भी हैं जो करने से पता नहीं चलते, तो यह तो उस ईश्वर की लीला है कि कौन सा फल तुरंत हो जाता है, कितना हो जाता है, कब हो जाता है। Lockout, blackout, transport out इत्यादि हो जाएंगे, बहुत ख़राब होगा। सेना की पदचाप सुनाई देगी, बहुत खराब खराब होगा। इससे पहले हो सकता है ये ड्रामा किया जाए कि भाई मोदी को प्रधानमंत्री पद से हटा दो, इसने गलत किया, इसने गलत किया, हम अच्छे हैं, हम अच्छे हैं। कौन? R S S, R S S वाले या आका लोग, हम अच्छे हैं। लेकिन मेरे विचार से ये हो नहीं सकेगा, अब तो ऐसा ही होगा। सेना जो अपना काम करेगी, सेना जो गलियों में उतरेगी, तो देखो सीधी सी बात है कि हमारे शासकों ने सेना के जो सेनापति हैं, जनरल्स हैं, जो जो टॉप लोग हैं, वे अपने लोग हैं, अपनी जातियों के लोग भर रखे हैं। और सेना के जो सिपाही हैं सेना का जो बेस रूट है, वे दूसरे लोग हैं, वे शासित लोग हैं। तो हमारा विचार है कि जैसे सेना जैसे डिप्यूट होगी, जैसे भयानक हालातों की वजह से, और ये लोग पब्लिक को दबाएँगे तो सेना में भी विद्रोह हो जाए। सपोज़ करो ऐसा हुआ, सपोज़ करो ऐसा हुआ तो ज़्यादा भयानक हालातें होंगी। ये हालातें क्यों होंगी? क्योंकि कंट्रोलिंग फोर्स, सेना, पुलिस इत्यादि तो कंट्रोल करेगी नहीं। नहीं करेगी तो फिर जनता का भयानक गुस्सा फूटेगा। तब क्या है कि गैंग वार होंगे, सिविल वार जैसी हालातें बनेंगी, जातीय युद्ध होगा, लोग एक दूसरे से बदला निकालेंगे, लूटपाट होगी कि अब यह कर लो, अब यह कर लो, अब यह कर लो। जब डर नहीं होता तो आदमी पशु की तरह से काम करता है, जंगल की तरह से हालत हो जाते हैं। अब भाई ये कर लो, ये कर लो। जंगल में तो जंगली जीव फिर भी अपना पेट भरने के बाद शांत हो जाते हैं, लेकिन ये आदमी शांत नहीं होता, इसका पेट भरता ही नहीं और ये भयानक होता ही जाता है। सुनो, उस समय जब ऐसा हो गया मान लो, और जो अंदेशा है, अंदाज़ा है कि सेना में फूट पड़ गई, सेना पब्लिक का साथ दे रही है, तो उस समय तुरंत ही ये शासक लोग तो भागने की कोशिश करेंगे। कितने भाग पाएँ, कितने नहीं भाग पाएँ, यह तो आगे की बात है। कौन कौन ये अपने अपने कर्म है, किस्मत है। लेकिन उसके बाद में एक भयानक हालत ये होगी, क्योंकि कंट्रोलिंग फोर्स तो बागी हो जाएगा, जैसा हम अभी बता रहे थे, और एक दूसरे एक दूसरे पर लोग टूट पड़ेंगे। उस समय भयानक हालत क्या होगी कि जैसा हम जो कल बता रहे थे, भारतीय समाज की संरचना जो हेट्रोजीनियस है, जिसमें जन्म से ही कोई ऊँचा है, जन्म से ही कोई मिडिल है, जन्म से ही कोई बेचारा पिसा हुआ है। उस समय ये हजारों साल का गुस्सा फूट पड़ सकता है। जब हजारों साल से ऐसा हो रहा है कि अरे अरे भाई, अरे भाई, ये रास्ते में से क्यों निकले, ये घोड़ी पर क्यों बैठे, बलात्कार इसके साथ हुआ, अरे भाई हो गया होगा, कोई हमारे साथ हो थोड़ी होता है। भाई भूख में ये किसान ही मरे, भाई मर गया होगा, हमारे साथ हम थोड़ी मरते हैं। भाई ये अनपढ़ घूमता है, अरे घूमता होगा भाई, घूमता होगा, ये तो इनके जन्म में लिखा, जन्म पिछले जन्म के कर्म कर्म है भाई। और जो देश में हजारों साल से हा हा who who चला है, जो भयानक विचारधारा चली है, अब जागरण होने से लोग उसका बदला न लें। देखिए, यह ज़्यादा भयानक हालत होगी। हम पहले लोगों को चेताते आ रहे हैं कि भाई शासक जातियों, ये शासक लोग तो हालातें बिगड़ने से भाग सकते हैं, भागेंगे, लेकिन आपके लिए हालात खराब हो जाएंगी। यह ज़्यादा हालात भयानक होंगी। ऐसा हो गया तो समझो कि यह पूरा गृह युद्ध होगा और ये गृह युद्ध में भयानक हालातें होंगी। हमें बताने की जरूरत नहीं, बताने में हमें हिचकिचाहट होता है। सुबह सुबह का समय है, भगवान का नाम लेना चाहिए। भगवान का ये आदेश हुआ है, संदेश दो, हम संदेश दे रहे हैं। प्रार्थना से भी पहले हम ये बोलते ही रहते हैं कि भाई इसको अवॉइड करो। अभी भी बोल रहे हैं कि इसको अवॉइड करो, यह अवॉइड किया जा सकता है, लेकिन लोग कोई ध्यान ही नहीं दे रहे। बेचारे गरीब लोगों को तो अपनी भूख प्यास मिटाने के आगे फुर्सत नहीं है। मिडिल ग्रुप के लोग हैं जो कि भटके हुए से लोग हैं, बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे भी नहीं हैं, धीरे धीरे जागरूकता हो रही है। अपर ग्रुप के लोग हैं, वे अपनी भयानक अट्ठास में किसी को कुछ मानते ही नहीं। वे समझते हैं हम तो इस से लोग हैं, विशेष कैटेगरी के लोग हैं। कई साल तक भी यदि पैसा नहीं मिले, ये नहीं मिले तो कोई बात नहीं, और भी वगैरह वगैरह बहुत सी बातें। ये बहुत भयानक बातें हैं जो भयानक बातों को, हालातों को जन्म दे रही हैं और देंगी। ये हमने बताया कि ऐसा तो होना ही है। क्यों होना है? क्योंकि हजारों साल के जो भयानक हालातों में, भयानक सिद्धांतों में जीवन जिया है, तो ईश्वर तो उसका हिसाब किताब करेगा। अब भाई भारत के लोगों के साथ, जनता के साथ, हम लोगों के साथ, किसी के साथ भी ऐसा क्यों हो, हो रहा है, क्यों होना चाहिए? वह इसलिए होगा कि जो जिसके लायक है उसको वो मिलता है।
भाई हम किसके क्या लायक है? देखो, हमें किसी जीव के बारे में नहीं बताना चाहिए, लेकिन गरीब लोगों के साथ जो होता है वो उसके लायक है, या परमात्मा ने बना दिया, उनके कर्मों ने बना दिया, वो उनके साथ होता है। बकरा जिसके लायक है वह उसके साथ होता है, मछली जिसके लायक है वह उसके साथ होता है। उसके थाने होते, उनके पास हथियार होते, उनके पास जागरूकता होती, उनके पास हाथ पैर होते, तो वे भी सामना करते, उनके साथ ये ऐसा नहीं होता। जैसे कि छोटे जीवों की बलि दी जाती है, सिंहों की बलि नहीं दी जाती, वो वैसे ही फाड़ देगा। इसलिए हम किस लायक हैं? देखो, भारत की जनता के साथ ऐसा क्यों होगा और शासकों के साथ क्यों होगा? क्योंकि जनता और शासक इस समय हम देखते हैं, अरे भाई देखो जनता भली भली, शासक तो ऐसे ऐसे हैं, लेकिन दोस्तों ये शासक भी जनता में से ही निकले हैं। और असल में देखा जाए तो जैसी शास, जैसी जनता वैसा शासक, और जैसे शासक वैसी जनता बनती है। क्योंकि एक तो ये उन्हीं में से आए हैं और फिर ये ऐसा ही काम करते हैं। आज हम क्या देखते हैं, गरीब लोगों में से कोई आईएएस बना, कोई नेता बना, मिडिल ग्रुप में से बना, वह जाकर शामिल होगा अपर ग्रुप में, और वह भी ऐसा ही करता है जैसा कि पहले से ही प्रिविलेज ग्रुप करता है। आज देखो पाँच सौ, साढ़े पाँच सौ जितने भी एमपी हैं, वे क्या हैं, वे क्या कर रहे हैं? अरे भाई अपने तो मौज ही मौज है, अपने तो पैसे होंगे, पेंशन होंगे, गाड़ी हैं, घोड़े हैं, बंगले हैं, भाई कौन क्या चिंता करे। सीए हो रहा होगा तो हो रहा होगा, ईवीएम हो गया होगा तो हो गया होगा, पुलवामा में मरे तो कोई अपने थोड़ी मरे, किसी को कोई चिंता नहीं है। अरे भाई किसी को रास्ते से नहीं निकलने दिया जा रहा तो अरे ये तो गरीब लोग, हम क्या करें भाई, किसी को चिंता नहीं है। ये सबका प्रकृति अपना हिसाब किताब पूरा करेगी ही। आज तुम्हारे लिए, आज दूसरे के लिए, तो कल तुम्हारे लिए वो सामने आना ही है। और ये एंटरटेनमेंट कैसे बनता है, हम बोलते रहते हैं कि जो जिस देश की जनता, हम लोग ईवीएम का पुलवामा का यह नहीं जानते कि ये क्या है, ये क्यों हुआ, ये किसने किया, और वह जो इतनी जागरूक नहीं है, इतनी आक्रोशित नहीं है, इतनी एग्रेसिव नहीं है कि इसको जान करके उनकी एक इंक्वायरी भी करा ले, वह जनता तो एक कीड़े मकोड़ों की तरह से क्या, वो तो भेड़ बकरियों का होना सिद्ध कर रही है कि हम तो भेड़ बकरी हैं, और उसके साथ तो ऐसा ही होना ही था जैसा भेड़ बकरियों के साथ होता है। तभी तो ईवीएम में पुलवामा, तभी तो सीएए आया, वरना क्या सीएए आता, क्या यूएपीए आता?
क्या हुक्मरानों की हिम्मत होती कि ये ऐसे बिल ले आए? किसान किसान जैसे बिल ले आए, नहीं लाते। ये सब उसी की कड़ी है कि जो जिसके लायक है, जो जितना कमज़ोर है, भेड़ बकरी है या क्या है, उनको ऐसा ही ट्रीट होगा कि उनकी बलि चढ़ाई जाएगी या उनका सम्मान किया जाएगा। वे भेड़ बकरियाँ हैं कि वे सिंह हैं। तो इसमें किसी तरह की कोई रोना धोना पछताना नहीं, हमारे साथ वही होता है। फिर भी फिर भी जो भी होना हो, जो भी हो रहा है, इसमें ये देखिए, परमात्मा के दरवाजे अपने बच्चों के लिए हमेशा खुले रहते हैं, लेकिन वे नहीं जानते, नहीं सोचते, तो उसमें परमात्मा क्या करे। फिर वो कह देता है कि let them finish, उनको ख़त्म हो जाने दो, उनको भुगतने दो। अरे वह क्या करेगा, वह अपनी इस प्रयोगशाला में और नए जीव पैदा कर लेगा, नए लोग ले आएगा। कहते हैं ना सर्वाइवल ऑफ the fittest वाली बात या जो भी है। अब भाई क्या करें, यहाँ तो ऐसा प्रकृति तो प्रकृति है और उसके नियम अकाटे हैं। वह तो ऐसा करेंगे, ऐसा होगा, चाहे वो अच्छा हो बुरा हो, ये ऐसे ही नहीं हो जाते। मेरे ध्यान में आ रहा है कि मान लो आदमी जंगल में रहा, वो छोटे जीवों को मार कर खाता था, तो आजकल भी इंटरनेट के ज़माने में देखो चाइना में लोग कुत्तों को मार कर तो खाते हैं, लेकिन उनको जिंदा ही भूनते हैं। अब उनके साथ ऐसा नहीं हो तो क्यों नहीं हो। हम रमण करते हैं, मौज मजा करते हैं, लेकिन गर्भ रह गया तो अपनी बच्चियों को गर्भ में ही मार देते हैं। अब भाई हमको ये नहीं भुगतना पड़े तो क्यों नहीं भुगतना पड़े। हम इतना संचय करते हैं कि दूसरे लोग चाहे भूखे मर जाएं, लेकिन हमारे पास तो अट्ठास करने को काफ़ी काफ़ी हो, तो ये तो भुगतना पड़ेगा, क्योंकि हम नहीं जानते कि ये संसार, सारा संसार एक परिवार है। हमें अपने साथ साथ दूसरों का भी ध्यान रखना है, उस परमात्मा का भी ध्यान रखना है। इसलिए इस संसार में जो उल्टा पुल्टा, जो भयानकता, जो नरसंहार होते हैं, जो जो नेचुरल कैलेमिटी आती है, वो ऐसे ही नहीं आती। परमात्मा का नियम ऐसे नहीं आता। Here nothing happens by chance, this is the world of perfect law and order. ये अपने हिसाब से होता है और होता रहेगा। और ये संसार सर बड़ा हिसाब से चलता है, मैथमेटिक्स से चलता है, फिजिक्स केमिस्ट्री से चलता है, डेफिनेट रूल्स रेगुलेशन से चलता है। इसलिए ये उसी दिन, ये उसी दिन आजकल जो हो रहा है और होगा, ये कब फिक्स हो गया, इसमें बहुत सा हिस्सा तभी फिक्स हो गया हजारों साल पहले, जब कुछ लोग बहुतों के साथ ऐसा करते कि न तुम पढ़ सकते, न धन रख सकते, न हथियार रख सकते, ऐसा रहेंगे। तो उस समय ये भी फिक्स हो गया था कि इनके साथ भी कभी कुछ होगा।
और इतने ज़्यादा क्रूरता। जब लोग पुलवामा पर ईवीएम पर कुछ नहीं बोलते, ये क्यों नहीं बोलते कि अशिक्षित हैं, जानते नहीं या जो भी है या कमज़ोर हैं या भूख से त्रस्त हैं, ये बेचारे इसको क्या जाने। मान लिया उनकी उनकी मजबूरियां हैं, उनको मजबूर बनाया गया है, लेकिन बन गए या बनाया गया ये अलग बात है, लेकिन बन गए वे एंटाइटल्ड हैं तो उनके साथ तो ऐसा होगा। चाहे मछली अपने आप बन गई या उसको प्रकृति ने बना दिया, लोगों ने बना दिया, लेकिन जो मछली बनने का उसको दंड या पुरस्कार तो मिलेगा, इसमें कोई कुछ नहीं कर सकता। दोस्तों, हमने ये भयानकता भयानकता आपको बताई, आपके लिए अच्छे के लिए बताई, और ईश्वरीय संदेश था कि यह है, क्योंकि शायद वो चाहता है कि लोगों अभी भी चेत जाओ, क्योंकि ईश्वर ईश्वर की लीला ऐसी है कि आपको वो कभी भी त्राण दे सकता है, कभी भी सेफ्टी दे सकता है। अब हम इस बात पर आते हैं, वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करें कि how to yourself, how to save yourself, how to save oneself, कोई भी अपने को कैसे बचाए। तो दोस्तों दोस्तों देखो, सुनो सुनो, जैसा आप भगवान ने बताया हम आपको कन्वे कर देते हैं। How to save yourself, इसमें निश्चित रूप से सुबह ध्यान, प्रार्थना, प्रभु स्मरण करिए, परोपकार करिए, बढ़ाइए अपने परोपकार को, जीव दया करिए, छोटे भाइयों से प्यार करिए, दान दीजिए सही लोगों को, अपने पास कैश रखिए, अनाज, दालें, मसाले, गैस, लकड़ी इत्यादि सफिशिएंट रूप से रखिए। सुरक्षित जगहों में जगह का ध्यान रखिए रखिए वहाँ पर रहिए। हो सके तो गांव में, गांव ज़्यादा सेफ हैं। मैं भी शहर में हूँ, गांव नहीं जा पा रहा, अब क्या करें। डिवाइन लोगों के पास, उनके पास जाइए, लेकिन नकली संतों के पास मत जाइए, मत जाना, नकली पूजा स्थलों में मत जाना, वहाँ उल्टा होता है, उससे उल्टा होता है, क्योंकि आप उनको संत या पूजा स्थल मानते हैं, लेकिन वे असल में शैतान के बंदे होते हैं, शैतानी घर होते हैं और वहाँ पर शैतान का वास होता है। यदि वहाँ शैतानी काम होते हैं तो नाम पूजा स्थल रख लिया, संत रख लिया तो क्या हुआ। इसलिए यह काम करें जो हमने अभी बताया, ध्यान, प्रार्थना, प्रभु स्मरण, परोपकार, जीव दया, दान। अपने पास कैश रखें, अनाज, दालें, मसाले रखें, गैस, लकड़ी रखें, सेफ जगह चले जाएं। हो सके गांव में ज़्यादा सेफ होंगे, क्योंकि कल को यदि लाइट में आने में भी कोई प्रॉब्लम नहीं हुई तो शहरों में वाटर सप्लाई का भी दिक्कत होगा।
गाँव में ये समस्या शायद नहीं रहे, क्योंकि अभी वहाँ कुएँ हैं। हमने आपको ये खुल्लम खुल्ला बता दिया सारी चीज़ें, और ये इसलिए बता दी कि ये मानवता की भलाई के लिए, हमारे उन प्रेमी लोगों की भलाई के लिए हैं जो कि हमारे संभाषणों को बड़े प्यार से सुनते रहते हैं, उनका इंतज़ार करते रहते हैं। हम तो चाहते हैं कि परमात्मा हमें जो ये विजन दिया है ये झूठा निकल जाए, हो ही नहीं। ये प्रार्थना करते रहते हैं, आप भी करिए। लेकिन देखो, हमारे सामने की बात है, कर्म का फल तो है। हमें प्यास लगी, हमने गिलास में पानी भरा और पी लिया, तुरंत ही उसका फल आ गया। देखो कितनी संतुष्टि हुई। अभी कोई प्यासा कोई जीव आया, आपने पानी पिलाया और देखो आपने रोटी खिलाई, तो देखो तुरंत ही आपके शरीर में एक लहर सी दौड़ती है, संतोष की, एक शक्ति की, एक बड़ी अच्छी लहर दौड़ती है कि भाई जैसे वो जीवन आप में ही दौड़ रहा है, एनर्जी आप में ही आ रही है, आप जो कर रहे हो। तो ये तो सामने है कि जैसा करोगे वैसा भरोगे, और जो भी जिसके साथ होना है वह ऐसे ही नहीं होता, चाहे उसमें अज्ञानता का पुट ज़्यादा हो, लेकिन उसमें क्या है, जो जिसके लायक है उसके होगा। हम ये बताते ही रहते हैं कि लोगों ऐसा ऐसा करो। दोस्तों, हम बड़े एक रहस्य में संसार में रहते हैं। असल में तो हम कुछ जानते ही नहीं, ये संसार क्या है, कहाँ से आया, कैसे आया, कितना बड़ा है, कौन इसको संचालित करता है, हम कौन है, कहाँ से आए, कहाँ चले जाएंगे, हमें कुछ भी क्यों करना चाहिए। थोड़ा थोड़ा जो प्रकृति की शक्तियों का, उसके रहस्यों का उद्घाटन हुआ हुआ है, हम बता देते बताते हैं या जानते हैं कि भाई देखो ऐसा करना चाहिए, लेकिन यह बहुत थोड़ा है। अभी भी हमें कोई विशेष प्रार्थना करनी थी उस बच्चे के लिए, लेकिन पहले भगवान ने बोला कि भाई ये करो। यद्यपि ये बड़ा अकवर्ड सा लगता है कि हम ऐसा कुछ कुछ जो भयानक भी चित्रण है वो कर रहे हैं, लेकिन क्या करें, इसमें अच्छा है कि हम सबको संभल संभलना है और ऐसा करना है। संकट टल भी सकता है और टल जाते हैं। इसलिए दोस्तों, हमारे एक असीम प्यार की वजह से हम आपके सामने बोलते रहते हैं, इसमें ऐसी कोई बात नहीं। आपका जो प्यार मिलता है, जो हिम्मत मिलती है, उसी से हमें एनर्जी मिलती है और हम ये करते हैं। ईश्वर मेरे सामने खड़ा है, ये पक्का है। ये वाणी इस वक्ता मंगल की वाणी नहीं है। ऐसा लगता है जैसे कि कोई अदृश्य सत्ता मेरे में घुसकर यह मुझसे बुलवाती हो। उसी ने ये कहा कि आज का आज का तुम प्रार्थना जो भी है बाद में करना, पहले छोटा सा वीडियो बनाकर छोड़ दो, बाद में देखा जाएगा, मैं देख लूँगा। मैंने कि अच्छा सर, वह कौन है यही मैं ज़्यादा नहीं जानता। कोई कहता है कि वो एलियन है जो ज़्यादा डब डेवलप जीव हैं, कोई कहता है वो परम सत्ता है, कोई कहता है फरिश्ते, कोई कहता है क्या है, कोई कहता है हम अब खुद ही हैं, हम जैसा समझते हैं, जैसे जानते हैं। मैं कहता हूँ मेरे सामने खड़ा है तो मैं इसका क्या अर्थ लेता हूँ, मैं ही जानता हूँ। और ये कोई कपोल कल्पना नहीं, ये सत्य भी है। दोस्तों, आज इतना ही। जय हिंद, जय भारत।